ठीक है बच्चों, आपने देखा कि हम लोगों ने फ्रिज में पानी रखा, पानी रखा और उसके बाद क्या हुआ, वो लिक्विड हमने जब रखा तो वो थोड़ी देर बाद वो आइस बन गया, सॉलिड में चेंज हो गया ना, कि जब उसे वो फ्रिज में रखने से जब उसे फ्रीज़र में हम लोगों ने रखा तो वो जम गई, सॉलिड हो गई, आइस के फॉर्म में हो गई। तो लिक्विड ने भी अपनी जब हालत चेंज की स्टेट में तो उसे क्या कहते हैं, फ्रीजिंग, वो फ्रीज हो गई। When liquid water is kept in the freezer it freezes. वही एग्जांपल मैंने जो आपको अभी आइस की दी है, द स्टेट इज़ चेंज, तो उसकी स्टेट चेंज होगी। Liquid water becomes solid ice, जो लिक्विड वाटर था वो सॉलिड बर्फ़ में चेंज हो गई। In this process that energy is lost, कहते हैं कि इस प्रोसेस में जो हीट है वो लॉस होती है, कम होती है from liquid water to surroundings. As a result movement of particles in liquid becomes slower, इसलिए कहते हैं कि जो पार्टिकल्स हैं लिक्विड के वो स्लो हो जाते हैं and them close to each other, और वो एक दूसरे से क्लोज हो जाते हैं। The space between the particles are decreased, इनके दरमियान जो स्पेस है वो कम हो जाती है। Finally the liquid contracts and gets solid, तो इसलिए कहते हैं कि जो लिक्विड है वो सॉलिड में चेंज हो सकते हैं। ठीक है, ये था मेल्टिंग और फ्रीजिंग। आप लोग को समझ आ गई होगी, बिल्कुल इजी है। आप लोगों ने अपनी आइस वाली एग्जांपल माइंड में रखनी है कि जब हम लोग आइस को बाहर निकालते हैं तो वो हीटअप इर्द गिर्द से उसे जब हीट मिलती है तो वो मेल्ट होके लिक्विड में चेंज हो जाती है। और इसी तरह जब हम लोग लिक्विड को फ्रीज़ करते हैं फ्रीज़र में तो वो क्या होती है कि वो सॉलिड फॉर्म में हो जाती है, उसकी स्टेट चेंज हो जाती है। ठीक है, तो यही आज आप लोगों ने दोनों मेल्टिंग और फ्रीजिंग करने हैं। आप लोगों ने सेम जैसे ये लिखा हुआ है ना, पहले तो हम ये पॉइंट्स में करते हैं ना, ये आप लोगों ने पॉइंट्स में नहीं करना, ये ऐसे ही नोट लिखना है इन पे, मेल्टिंग एंड फ्रीजिंग पे ऐसे ही आप लोगों ने हेडिंग ऊपर देनी है मेल्टिंग, और पूरा आप लोगों ने ये लिखना है पैराग्राफ में, और फिर आप लोगों ने फ्रीजिंग की हेडिंग देनी है और इसी तरह ये पूरा पैराग्राफ में लिख देना है। ठीक है, यही आज आप लोगों का काम है, इसे आप लोगों ने अच्छी तरह याद भी करना है और इसे आप लोगों ने होमवर्क में लिखना भी है।